नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। चलिए दोस्तों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लास से ज्वाइन हो जाइए दोस्तों, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल क्वेश्चन के बारे में और उसका आंसर बताने का पूरा प्रयास करेंगे और बताएंगे भी। इसलिए आपको वीडियो को पूरा देखना है, लास्ट तक देखना है, जिससे आप लोगों को पूरी तरह पूरी जानकारी और पूरे जो क्वेश्चन आंसर वो पूरी तरह से समझ में आए। ये बात जरूर ध्यान में रख के वीडियो देखिएगा। अगर देख रहे हैं तो लास्ट तक देखेंगे, जिससे आप लोगों को आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिल सके। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बीए, ठीक है, BA history model question paper के बारे में। आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति लागू हो गई है पिछले साल ही, यानी कि पिछले पिछले साल ही। तो वहाँ पर बताया गया था नई शिक्षा नीति में कि इस बार यानी जो एग्ज़ाम होंगे वो सारे जो फर्स्ट ईयर है उसमें भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे और जो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर उसमें तो सब्जेक्टिव आ ही रहे थे। तो यानी कि first year second year third year तीनों ईयर में सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो में मैंने जो सारे क्वेश्चन रखे वो सब्जेक्टिव बेस पे हैं, जो कि एग्जाम के अकॉर्डिंग है, तो आपको ध्यान से समझना है। और ये मैं भी ये भी कह सकता हूँ कि कई सारे यूनिवर्सिटी और कई सारे कॉलेज ऐसे भी हैं जो नई शिक्षा नीति के जो रूल्स हैं उसको ना इम्प्लीमेंट करके वो ऑब्जेक्टिव ही क्वेश्चन हो सकता है प्रोवाइड करें बीए फर्स्ट ईयर में, वो भी ठीक है, BA first year, BSc first year और बीकॉम फर्स्ट ईयर में। फर्स्ट ईयर की बात कर रहा हूँ, ना कि सेकेंड और थर्ड ईयर की, ठीक है। तो फिलहाल जहाँ जहाँ तक मेरी जानकारी वहाँ तक सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं और उस बार सेमेस्टर एग्जाम होगा, आप सभी को मालूम है। एक बार ये सेमेस्टर एग्जाम आप लोगों का जनवरी या फरवरी के मध्य होगा और दूसरा जाके वो जब छः मंथ बीत जाएंगे तब आप लोगों के एग्जाम होंगे सेकेंड सेमेस्टर के, ठीक है। तो ये छात्र, ये जो वीडियो है फर्स्ट सेमेस्टर छात्रों के लिए खासकर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनके आने वाले आने वाले एग्जाम के लिए उनके हेल्पफुल है और उनके आने वाले एग्जाम भी हैं। तो इस पर ध्यान में रखते हुए हमने वीडियो को पूरा का पूरा आप सभी के लिए वीडियो रखा है, तो आप लोग ध्यान से समझेंगे तो काफ़ी आपको एग्जाम में हेल्प मिलेगी, ठीक है। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन और आंसर समझते हैं जो कि हिस्ट्री से संबंधित है। ये सारे क्वेश्चन आप लोग ध्यान से समझेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, इस वीडियो में मैंने सारे लघु उत्तरीय प्रश्न इंक्लूड किए हैं, तो ध्यान से समझेंगे, जो कि इसमें मैंने पुनर्जागरण एक आप लोग कह सकते हैं चैप्टर है या फिर लेसन है, उसी से संबंधित क्वेश्चन मैंने बताने का प्रयास किया, क्योंकि पुनर्जागरण से संबंधित आपके एग्जाम में आठ से दस नंबर आएंगे ही आएंगे हिस्ट्री में, ये ध्यान रखिएगा। और ये जो सारे क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ये कहीं ना कहीं पिछले सालों में पूछे भी गए हैं, जैसे कि कानपुर यूनिवर्सिटी में 2006 में पूछा गया था और यही क्वेश्चन अथवा करके आया था, 2008 में भी आया था, 2015 में भी आया था और 2017 में भी शायद आया था, ठीक है। तो ध्यान में रखेंगे सारे क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हम पढ़ेंगे, यानी कि आपके एग्जाम में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि पुनर्जागरण की प्रमुख विशेषताएं या लक्षण लिखिए, या फिर क्वेश्चन ऐसे हो सकता है पुनर्जागरण की प्रमुख विशेष विशेषताएं बताइए। तो इन दोनों जो क्वेश्चन है, एक दो अथवा करके है, तो इन दोनों क्वेश्चन का जो आंसर है वो सेम ही होगा, यानी कि दोनों क्वेश्चन का मतलब एक ही है।
लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा घुमा फिरा के लिखा गया है, ये ध्यान में रखिएगा। तो जो पुनर्जागरण की जो प्रमुख विशेषताएं वो एक एक करके हम आपको बताते हैं और उसका आंसर भी यहाँ पर लिखा है, एक हम समझाएंगे आपको। तो आप लोगों को हेडिंग में लिख दें, जैसे क्वेश्चन आप लोगों के लघुत्तरीय में आ जाए क्वेश्चन, पुनर्जागरण की प्रमुख विशेषताएं बताइए या उसके प्रमुख लक्षण या फिर प्रमुख विशेषताएं या लक्षण, लक्षण क्या थे वो लिखिए। तो आप लोगों को सिंपल से हेडिंग डाल देना है कि पुनर्जागरण की विशेषताएं निम्नवत हैं, निम्नलिखित हैं। तो जैसे कि आप लोग हेडिंग डालेंगे उसके बाद नंबर वाइज करके आप लोगों को मानववाद लिख देना है, धर्मनिरपेक्षवाद लिख देना। तो धर्मनिरपेक्षवाद के बारे में आप लोगों को लिखना है। जैसे यहाँ पर पहला जो विशेषता है वो है मानववाद। तो मानववाद का जो आंसर है वो आगे लेसन में दिया गया है, यानी कि आगे पृष्ठ में दिया गया है, इसलिए यहाँ पर लिख गया कि शीर्षक के लिए लघुत्तरीय प्रश्न संख्या नौ देखें। तो हम बात करेंगे दूसरे नंबर विशेषताएं के बारे में, इसके बारे में डिटेल में समझेंगे। लिखा है कि धर्म धर्मनिरपेक्षवाद, ठीक है, तो जो धर्म निरपेक्षवाद है ये क्या विशेषता है इसमें पढ़ते हैं। लिखा है कि मध्यकालीन पुनर्जागरण के फलस्वरूप मानव मस्तिष्क, ठीक है, मानव मस्तिष्क को परम परंपरागत संकुचित विचारधाराओं से मुक्त कर उनमें स्वतंत्र चिंतन एवं वैज्ञानिक दृष्टिकोण का उदय हुआ, जिससे सामाजिक जीवन में धर्म निरपेक्ष भावना का उदय हुआ। इसके साथ ही कैथोलिक चर्च की बुराइयों के विरोध में जनमत तैयार होने लगा था। कैथोलिक चर्च ने इसके विरोध में जो प्रतिक्रियाएं जाहिर की है उसने इसकी भावना, ठीक है, इसकी भावना को और तीव्र किया है। यानी कि जो धर्मनिरपेक्षवाद है, ठीक है, इसमें ये बताया गया है, इसमें ये बताया गया है कि जो मानव का मस्तिष्क है उसको परंपरागत यानी कि परंपरा के अनुसार, ठीक है, संकुचित विचारधाराओं से मुक्त कर उसमें स्वतंत्र एवं वैज्ञानिक दृष्टिकोण का उदय हुआ है, ठीक है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का उदय हुआ है और जो संकुच संकुचित विचारधाराएं थे उसको मुक्त कर दिया गया है और स्वतंत्र चिंतन एवं वैज्ञानिक दृष्टिकोण का उदय हुआ है, ठीक है। तो धर्मनिरपेक्षवाद में आप लोगों को हेडिंग डाल के ये लिख देना है। हालांकि ये सारे जो क्वेश्चन है इनका आंसर मैं अभी आप लोगों को बता दूंगा कहाँ पर मिलेंगे, जैसे बाद में आपको पढ़ना हो। अभी तो आप लोग यहाँ पर देख ही नहीं, जैसे बाद में पढ़ना हो तो पीडीएफ भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे, लेकिन वीडियो के लास्ट में बताएंगे कहाँ पर पीडीएफ मिलेगी। इसी में नेक्स्ट जो आप लोगों को मिल जाएगा विशेषता वो है उदारवाद। तो उदारवाद, मानववाद और धर्मनिरपेक्षता, इसमें लिखा है कि मानववाद और धर्मनिरपेक्षता की वजह से यूरोपीय समाज में धार्मिक रूढ़ियाँ टूटने लगी और अनुदार भावना का अंत हुआ। इस प्रकार जो सामाजिक परिवर्तन हुए वे नई नई संस्कृति के वाहक बने और उत्तरवादी सोच का उदय हुआ। उदारवाद, उदारवाद में ये बताया जा रहा है कि मानववाद और धर्मनिरपेक्ष की वजह से जो यूरोप समाज था उसमें जो धर्म की रीढ़ियाँ थी वो टूटने लगी थी, ठीक है, टूटने लगी थी और अनुदार भावना का अंत हो गया, यानी जो अनुदार भावना थी उसका समापन हो गया। इस प्रकार समाज में परिवर्तन हुआ और नई संस्कृत वाहक बने और उदारवादी का उदय हुआ, यानी उदारवादी सोच का उदय हुआ। जैसे कि उदारवादी सोच का मतलब होगा उच्च विचार वाले, ठीक है, जो अच्छी बात कर सके समाज के बारे में, उसके बारे में बताया जा रहा है, ठीक है। तो उदारवादी सोच का उदय हुआ या फिर आगमन हुआ, आप ऐसा भी कह सकते हैं, ठीक है। तो उदारवादी का मतलब ये हो गया, ठीक है। नेक्स्ट इसी में विशेषता है वो है तर्क की विचारधारा का उदय हुआ, यानी कि जो तर्क की सोचने की विचारधारा थी उसमें काफ़ी आगमन आया, काफ़ी बदलाव आया या फिर उसका उदय हुआ, ठीक है। तो इसमें लिखा है पुनर्जागरण के मध्ययुगीन धर्म और परंपराओं से नियंत्रित चिंतन को मुक्त कर तर्क को बढ़ावा दिया गया, यानी कि पुनर्जागरण के जो मध्य धर्म थे, मध्य, ठीक है, मध्य बीच का जो युग था धर्म का, उसमें परंपराओं में नियंत्रित चिंतन को मुक्त करके जो नियंत्रित चिंतन था, यानी कि जो चिंता लोग करते थे, ठीक है, उसको मुक्त कर दिया गया और तर्क को बढ़ावा दिया गया, यानी कि लोगों के सोच को, उनके जो जो अंदर की भावना है, ठीक है, उसको बढ़ावा दिया गया, जो उच्च विचार वाले हैं, ठीक है। तर्क, किसी के जो तर्क का मतलब ये हुआ कि किसी के बारे में आप लोग कहते नहीं हैं कि वो तर्कवादी थे या फिर इस तर्क से उन्होंने ये काम किया तो वो सफल रहे। तो तर्क के बारे में यहाँ पर तर्क को बढ़ावा दिया गया, यानी लोगों की सोच को, लोगों के व्यवहार को बढ़ावा दिया गया, जो अच्छे से दूसरे के सामने पेश आ सकें। इसी में और लिखा है कि इस युग में अरस्तु के तर्कशास्त्र का गहरा प्रभाव पड़ा। जो अरस्तु एक समाज शास्त्री आप कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं एक ये आप लोग कह सकते हैं इनको एक भाषा में तो आप लोग समाजवादी कह सकते हैं, दूसरे कह सकते हैं राजनीतिवाद कह सकते, वादी कह सकते हैं, और एक और है जो आप लोग कह सकते हैं इनको दार्शनिक, ठीक है, दार्शनिक कह सकते हैं। तो दार्शनिक अरस्तु दार्शनिक के तर्कशास्त्र का गहरा प्रभाव पड़ा। पेरिस, बोलोन, ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज आदि विश्वविद्यालयों ने तर्क की विचारधाराओं या फिर विचारधारा को आगे बढ़ाया और उसी बात को सही मानने का निर्णय किया। तो तर्क की कसौटी पर साबित हो, ठीक है, कि तर्क कसौटी पर सही साबित हो, इससे संग, ठीक है, संकीर्णता जाती रही और दृष्टिकोण व्यापक हुआ तथा सर्वदेशीयता की ओर यूरोप अग्रसर हुआ, ठीक है। इसी में अगला जो है आप लोगों को विशेषता मिल जाएगा, वो मिल जाएगा राष्ट्रीयता की भावना का उदय। इसका मतलब ये हुआ कि राष्ट्रीय यानी कि नेशनल, ठीक है, नेशन, आप लोग कहते नहीं हैं कि जो राष्ट्रीयता है वो आप लोगों को राष्ट्रीयता जो है, नियम कानून है राष्ट्र के, देश के, वो आप लोगों को ध्यान में रखने चाहिए, ठीक है। तो वहीं पर यह बताया जा रहा है राष्ट्रीयता की भावना का उदय हुआ, जो राष्ट्र की मेन भावना है उसका आगमन हुआ, उदय हुआ या पूरी तरह से वो निखर के आया। लिखा है कि पुनर्जागरण के कारण नागरिकों का अपना स्वतत्व जागा, यानी जो पुनर्जागरण आया, ठीक है, पुनर्जागरण की वजह से जो नागरिक थे, लोग बाग थे देश के, उनका अपना स्वतत्व, ठीक है, स्वतत्व जगा जागा और और वे अपनी भाषा, संस्कृति और क्षेत्रीयता पर गर्व महसूस करने लगे। यानी कि जब वो नागरिक पूरी तरह आ, आप कह सकते हैं कि जैसे कि जेल होता है, जेल से जब बाहर आ जाते हैं तो वो पूरा आज़ाद हो जाते हैं। उसी तरह पुनर्जागरण के कारण नागरिक अपना स्वतः स्वतः जागा, अपना स्वतः, ठीक है, नागरिकों का अपना स्वतत्व ज़्यादा जागा और वो अपनी भाषा, यानी कि जो भी उनकी लैंग्वेज है, जो मातृभाषा है, उनकी जो संस्कृत है, उनके जो कल्चर्स हैं और क्षेत्र में जो उनको रिस्पेक्ट मिली है, जो क्षेत्र में उन्होंने अपना अपना नाम किया है या फिर क्षेत्र में लोगों से मिला जुला है, उस पर गर्व महसूस करने लगे, यानी कि क्षेत्र क्षेत्र में अपने एरिया में गर्व महसूस करने लगे, ठीक है, इन सभी पर। और व्यापार के लिए राज्यों के संरक्षण की आवश्यकता आज ज़रूरतों ने केंद्रीयकृत राष्ट्र राज्यों को जरूरी बढ़ाई, ठीक है, ज़रूर बढ़ाई। इसका मतलब यह है कि व्यापार के लिए लोग राज्य से दूसरे राज्य में और केंद्र केंद्रीयकृत राष्ट्र से ज़रूरी बढ़ाई, मतलब ये हुआ इसका कि अपने राज्य से दूसरे राज्य में जाके वो अपना केंद्र से परमिशन लेकर वो जो व्यापार है या फिर आप कह सकते हैं जो अपना हाँ बिजनेस है उसको बढ़ावा दिया, ठीक है, बढ़ाया, उन्होंने बढ़ाया, ठीक है। और लिखा है कि इन राज्यों के शासकों ने राजतंत्र को सुदृढ़ बनाने का प्रयास किया। देखिए राजतंत्र, राजतंत्र को इन राज्यों ने, यानी कि जो भी राज्य हैं, ठीक है, राज्यों के शासक जो थे मेन, ठीक है, उन्होंने राजतंत्र को सुदृढ़, ठीक है, सुदृढ़ बनाने का प्रयास किया, यानी को अच्छा से अच्छा राजतंत्र बनाने का प्रयास किया। और राष्ट्रीयता की भावना के कारण इस काल में देसी भाषाओं एवं राष्ट्रीय साहित्य की भी प्रगति हुई। यानी कि राष्ट्रीयता की भावना के कारण ही इस काल में जो आ, जो काल चल रहा है या फिर बीत गया है, उसमें जहाँ जब से शुरू हुआ है काल, ठीक है, उसमें देसी भाषाएँ, जो भी देसी भाषाएँ हैं, ठीक है, हमारी मातृभाषा हिंदी खासकर, ठीक है, और भी जो भाषाएँ हैं उर्दू, फारसी, ठीक है, अरबी एवं राष्ट्रीय साहित्य में भी प्रगति हुई। इसमें प्रगति का मतलब यह राष्ट्रीय साहित्य में प्रगति का मतलब उसमें काफ़ी उन्नति हुई, उसमें काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिली इन सभी भाषाओं में, ओके।
तो इस तरह राष्ट्रीय भावना का पूरी तरह से उदय हुआ है। ठीक है, आई होप आप सभी समझ गए होंगे कि पुनर्जागरण की प्रमुख विशेषताएँ क्या थी या फिर प्रमुख विशेषताएँ या लक्षण क्या थे। तो ये सारे विशेषताएँ हैं, अगर आप लोग इन पे थोड़ा-थोड़ा बना बना के भी लिखेंगे तो आपको अगर 10 नंबर का क्वेश्चन आएगा तो 8 से 7 नंबर 100% मिल जाएँगे। लेकिन आप लोगों को उसके बारे में थोड़ा समझना होगा, उसके बाद आप लोगों को लिखना होगा। आगे आप बना बना के भी लिख देंगे, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि जो भी छात्र रेगुलर क्लास नहीं किए हैं उन छात्रों के लिए काफ़ी परेशानी होगी। वो क्वेश्चन को रट तो सकते नहीं, इतने बड़े-बड़े इसके आंसर हैं, और ना ही उसको <laughs> नकल करके ले, यानी कि चीटिंग कर सकते हैं वहाँ जाके, क्योंकि आप सभी को मालूम है रूल्स चेंज हो गए हैं, सीसीटीवी कैमरा लग गए हैं सभी यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में। हालांकि चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो मैं सारे क्वेश्चन बता रहा हूँ इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हैं इसमें से एक दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में गारंटी के साथ कह रहा हूँ देखने को मिलेंगे, ये ध्यान में रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन है कि पुनर्जागरण का राजनीतिक क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ा था, यानी कि जो पुनर्जागरण के कारण राजनीतिक क्षेत्र में, ठीक है, राजनीतिक यानी पॉलिटिक्स, ठीक है, पॉलिटिक्स क्षेत्र में, एरिया में क्या इसका इम्पैक्ट प्रभाव पड़ा है। तो इसमें आप लोगों के हेडिंग में लिख देना पुनर्जागरण के कारण, ठीक है, राजनीतिक क्षेत्र पर प्रभाव निम्नवत है या फिर निम्न प्रभाव पड़े हैं जो कि आपके सामने निम्नलिखित है। तो इसमें आंसर इसका है, पढ़ेंगे हम। दांते सर्वप्रथम राजनीतिक चिंतक था, दांते, ठीक है, दांते सर्वप्रथम राजनीतिक चिंतक था जिसने अपनी कृति, ठीक है, द मोना, ठीक है, मोनार्किया, इसका जो टप नाम है थोड़ा, ठीक है, द मोनाक्रिया, ठीक है, क्रिया में राजशक्ति को धार्मिक विषयों पर प्रधानता दी, ठीक है, जिन्होंने अपनी कृति जो थी इनकी ये, इस पे राजशक्ति का धार्मिक विषयों पर प्रधानता यानी कि इसको मुख्य माना, ठीक है। इस युग का सबसे बड़ा राजनीतिक चिंतक मैकियावेली, जो कि चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी, ठीक है, था, या फ्लोरेंस का निवासी था और वहाँ के कई राजाओं का सचिव रह चुका था, जो मैकियावेली था, ठीक है, मैकियावेली चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ सत्ताईस तक था, जो कि फ्लोरिन का निवासी था और वहाँ के राजाओं का सचिव रह चुका है, यानी कि जो मेन मेन राजा होते हैं उसका मुखिया रहा। अतः उसे राजनीतिक के सूक्ष्म दांव पेचों का अध्ययन एवं मनन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। उसकी कृतियाँ में द प्रिंस सबसे प्रसिद्ध है। वह राज्य को धार्मिक मामलों का प्रधान प्रधानता देता था, ठीक है, धार्मिक मामलों को प्रधानता मेन मतलब कि प्रधानता का मतलब होता है कि ए, वो राज्य को धार्मिक मामलों में प्रधानता यानी कि सबसे आगे मुखिया, ठीक है, बन जाता था कि हाँ इस मामले को धर्म का मामला इसको हम खुद ही निपट लेंगे, इसमें किसी को आने की जरूरत नहीं है। तो खुद प्रधानता देता था, आगे आता था सबसे। और लिखा है कि पोप और ईसाई पादरियों में मैकियावेली ने, ठीक है, मैकियावेली की मिलकर आलोचना की। उन्होंने उसके पुतले जलाए और पुस्तक पर प्रतिबंध लगाया। देखिए यहाँ पर सेंटेंस चेंज हो गया है, ठीक है। उसके पुतले जलाए और पुस्तक का प्रतिबंध लगाया, वह वह शैतान का अवतार समझा जाने लगा। यानी कि बाद में उसके पुतले भी जलाए जाने लगे, उसके जो पुस्तक जो रची थी, यानी कि जो उसकी बुक आई थी, उस पर प्रतिबंध लगाया जाने लगा। वो शैतान है, वो शैतान का अवतार है, ऐसी बातें कही जाने लगी बाद में। किंतु उसने राजनीति के कुछ ऐसे सिद्धांतों को प्रतिपादित किया जिनके कारण उसे आधुनिक चाणक्य कहा जाता था। ठीक है, अब इसको उन्होंने कुछ ऐसे सिद्धांत यानी कुछ ऐसे ही लेक्चर जो पूरा बुक लिख दी या फिर उन्होंने ऐसे कुछ सिद्धांत लाए हैं, नियम कानून जो बनाए हैं, उसकी वजह से उसे आधुनिक चाणक्य भी कहा जाने लगा था। ठीक है, उसका दृष्टिकोण यथार्थवादी था तथा साध्य के लिए किसी भी साधन की उपयुक्तता के सिद्धांत पर आधारित था। उसके विचार ने यूरोप के बहुत से शासकों को प्रभावित किया। पुनर्जागरण का ही एक अन्य राजनीतिक चिंतक इंग्लैंड का हॉब्स था। यानी कि उसके विचार जो थे यूरोप के बहुत से शासकों को प्रभावित किए थे। उसके जो विचार थे, उसकी जो सोच थी, उसके जो सोचने का तरीका था, जैसे कि आप सभी इस समय देखते हैं, जैसे कि हम अब नाम ले लेंगे संदीप माहेश्वरी जी का, और भी बहुत सारे जो टॉप लेवल के मोटिवेशनल, ठीक है, जो है, उनका जो नाम आप सभी को मालूम ही है। इसमें से संदीप माहेश्वरी जी का मुझे नाम भी याद है, और भी हैं, मैं देखता भी हूँ, लेकिन उनका नाम मुझे याद नहीं है, ठीक है, राइट ना वो भी याद नहीं है, बाद में आ जाएगा, ठीक है। तो उससे बहुत से शासक जो थे वो इंस्पायर हुए थे, प्रभावित हुए थे, ठीक है। जैसे मैं किसी से इंस्पायर होके मैं वो काम करने लगूं, या फिर मैं सोचूं वो ये काम कर रहे हैं, उनसे मैं उसको देखूं, उनकी हार्ड वर्क को देखूं, या फिर उनके जो काम करने का तरीका देखूं, उससे पे इंस्पायर हूं, प्रभावित हूं कि क्या ये कर रहे हैं तो क्या मैं नहीं कह सक कर सकता हूं। तो इसी तरह वो बहुत सारे शासक जो थे यूरोप के, वो इंस्पायर हुए थे, यानी प्रभावित हुए थे, ठीक है। आगे लिखा, पुनर्जागरण काल का ही एक अन्य राजनीतिक चिंतक इंग्लैंड का हॉब्स था, ठीक है। उन्हीं में से पुनर्जागरण काल का एक अन्य जो राजनीतिक था चिंतक, वो इंग्लैंड का हॉब्स था। ओके, ये क्वेश्चन हो गया, ठीक है, दो नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी तीन नंबर लिखा है कि पुनर्जागरण का, ठीक है, स्थापत्य कला के क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ा। पुनर्जागरण का स्थापत्य कला के क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ा, पुनर्जागरण का स्थापत्य कला पर प्रभाव, यानी कि जो पुनर्जागरण था उससे स्थापत्य कला के क्षेत्र में क्या-क्या प्रभाव, इम्पैक्ट पड़े, यानी कुछ क्या बदलाव हुआ, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पर है, ठीक है।
मैं आपको बता दूँ कि ये सारे जो क्वेश्चन है और इसका आंसर आप लोगों को फर्स्ट टाइम अगर देख रहे हैं तो आपको आसानी से समझ में नहीं आएंगे, डिटेल में समझेंगे, दोबारा वीडियो को देखेंगे, दोबारा देखेंगे तो जाके कहीं समझ में आएगा। ये मैं पहले बोल रहा हूँ, पहली बार देखने से आपको समझ में नहीं आएगा। आप यही कहेंगे कि सर क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और उसका आंसर बता रहे हैं और फालतू की बकवास कर रहे हैं, छोड़ो इसको। नहीं, मैं जेन्युइन चीज़ आप लोगों को बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ। बाद में इसे आप पढ़ेंगे समझेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी, ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा। अगला आंसर इसका हो जाएगा, लिखा है कि पुनर्जागरण में स्थापत्य के क्षेत्र में भी प्रगति हुई। मध्य युग में गैथिक शैली, जिसे पुनर्जागरण में जंगली शैली का करार दिया गया या फिर प्रधानता थी, मध्यकाल में इसी शैली के आधार पर अधिकांश, ठीक है, भवनों का निर्माण हुआ था। किंतु पुनर्जागरण युग में एक नई शैली का जन्म हुआ, ठीक है। नवीन शैली में यूनानी, रोमन तथा अरबी शैलियों का समन्वय हुआ। इसमें डिजाइन, सजावट पर विशेष महत्व महत्व दिया गया या फिर मेन महत्व दिया गया वहाँ पर, ठीक है, मेन प्योरिटी दी गई, ठीक है, उन लोगों को। और लिखा है कि गोल मेहराबों का उपयोग किया जाने लगा। इस नवीन शैली की शुरुआत इटली से हुई थी और बाद में अन्य देशों में इसका प्रचार और प्रसार हुआ। तो इसकी जो नवीन शैली थी सर्वप्रथम इटली में, ठीक है, प्रकाशित हुई, या आप कह सकते हैं कि शुरुआत हुई इसकी, और बाद में यानी कि उसके कुछ समय बाद अन्य देशों में भी इसका खूब सारा प्रचार और प्रसार हुआ, ठीक है। और लिखा है कि फ्लोरेंस निवासी, ठीक है, फो फ्लोरेंस निवासी ब्रुनेलेस्की उन्नीस सौ सतहत्तर सॉरी तेरह सौ सतहत्तर से चौदह सौ छाछठ इस नवीन शैली का प्रवर्तक था। इस शैली के मेहराबों, गुम्बद गुम्बदों और स्तंभों की प्रधानता दी गई। उसने नुकीले मेहराबों के स्थान पर गोल मेहराबों का निर्माण कराया, यानी कि जो नुकीले मेहराबों थे उनके स्थान पे जो गोल यानी कि जिससे सुटेबल हो सके उन मेहराबों का निर्माण कराया, ठीक है। तो I hope ये भी आप लोगों को क्वेश्चन आसानी से समझ में आ गया होगा, इसका आंसर भी, ठीक है। तो ये जो सब सारे जो कार्य हैं वो फ्लोरेन निवासी ब्रुनेलेस्की ने किया था, ठीक है, जो नुकीले मेहरबाओं के स्थान पर गोल मेहरबाओं का निर्माण कराया है। ब्रुनेलेस्की 1977 से सॉरी 1370 से चौदह सौ छाछठ तक इसका कार्यकाल रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है कि पुनर्जागरण का मूर्तिकला के क्षेत्र में क्या प्रभाव पड़ा, यानी पुनर्जागरण की ओर से पुनर्जागरण पुनर्जागरण से मूर्तिकला के क्षेत्र में, यानी जो मूर्तिकला का आ, सेक्टर है उसमें क्या इम्पैक्ट पड़ा इसका। तो इसमें आप लोगों के हेडिंग में ये लिख देना, उसके बाद आंसर में आ जाएगा कि स्थापत्य तथा मूर्तिकला का विकास समवेत रूप से हुआ। इस काल में लारेंजो गिवेर्ती तेरह सौ अठहत्तर से चौदह सौ पचपन ईस्वी, दोनों तेल्ले तेरह सौ छियासी से चौदह सौ छियासठ ईस्वी तक और माइकल एंजेलो जैसे महान मूर्तिकार हुए। उन्होंने केवल ईसा या मरियम को, मरियम की ही नहीं वरन समकालीन प्रमुख व्यक्तियों की, ठीक है, मूर्तियाँ बनाई। इस युग के मूर्तिकार जितना शौर्य को मूर्त रूप देने में सक्षम थे उतने ही करुणा को, ठीक है, यानी कि मूर्ति को जितना वो शौर्य देते थे उतना ही करुणा को भी देते थे। इस काल में मूर्तिकाल भी अन्य कलाओं की भांति धर्म के बंधन से मुक्त हुई। और लिखा है कि गी बेर्ती एक महान मूर्तिकार था। गी वेर्ती, ध्यान रखिएगा, गी वेर्ती एक महान मूर्तिकार था। उसने फ्लोरेंस के गिरजाघर के लिए सुंदर दरवाजों का निर्मित किया। ये कांसे के बने हुए थे, ठीक है, कांसे के बने हुए थे और इन पर प्राचीन टेस्टामेंट के वर्णित दृश्यों का अंकन किया गया। दोनों तेल्ली ने मानवीय विषयों पर अंकन किया था। उसने बच्चों की अनेक सहज मूर्तियाँ बनाई, यानी कि बच्चों की मूर्तियाँ भी बनाई है। एंजेलो द्वारा अनेक सुंदर मूर्तियाँ का निर्माण किया गया, यानी कुल मिला के मूर्ति कला में काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा। उन्होंने बच्चों की मूर्तियाँ बनाई, अनेक अनेक अति सुंदर मूर्तियाँ भी का भी निर्माण उन्होंने किया, ठीक है, और दृश्य बनाए और सुंदर दरवाज़ा का भी निर्माण किया। किसने किया? आप सभी को ऊपर मैंने बताया ही कि ग्री, ठीक है, गी व्यर्ति ने, ठीक है, गी गी व्यर्ति, अजीब अजीब नाम है, आप लोगों को समझने में इतनी जल्दी नहीं आएंगे, एक दो बार पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ कि पुनर्जागरण का संगीत कला पर क्या प्रभाव पड़ा, पुनर्जागरण की वजह से संगीत कला पर क्या प्रभाव पड़ा। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी हम पढ़ लेते हैं। लिखा है कि पुनर्जागरण में संगीत के क्षेत्र में पर्याप्त उन्नति हुई, यानी कि बहुत सारी उन्नतियाँ हुई हैं। उसका मुख्य कारण यह था कि मध्यकाल में गिरजाघरों में संगीत वर्जित था, किंतु बाद में ऐसा न रहा। यानी कि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि मध्यकाल में गिरजाघरों में जो संगीत था, यानी कि जो सॉन्ग थे, गान, गाने थे, ठीक है, जो संगीत था वो वर्जित था, यानी कि वो आप लोग वहाँ पर संगीत नहीं गा सकते थे या फिर सुन सकते थे, ऐसी सारी कंडीशंस थी, ठीक है, वर्जित था, नहीं किया जा सकता था वहाँ संगीत। किंतु बाद में ऐसा नहीं रहा, लेकिन बाद में धीरे धीरे वो बढ़ता गया तो वहाँ पर फिर वैल्यू होने लगी संगीत की, यानी होने लगा संगीत। और लिखा है कि मा, मार्टिन लूथर ने अपना धर्म यूरोप में चलाया तो नवीन धर्मों, ठीक है, तो नवीन धर्म गीतों का दुर्लभ सॉरी प्रादुर्भाव हुआ, प्रादुर्भाव। स्वयं लूथर ने धार्मिक तथा अन्य कुछ गीतों का संकलन किया।
गिओनी पालेस्ट्राइना पंद्रह सौ चौबीस से, ठीक है, पंद्रह सौ चौबीस से पंद्रह सौ चौरानबे इटली का विख्यात गायक था, ठीक है। उसने पंद्रह सौ चौवन ईस्वी में सामूहिक संगीत कर अपनी रचना प्रकाशित करी, कराई, ठीक है। पालेस्ट्राइना अत्यंत ही लोकप्रिय सिद्ध हुआ। पोप ने उसके द्वारा गिरजाघरों की प्रार्थना के लिए तैयार स्वरलिपि को स्वीकृत प्रदान की, ठीक है। मस्किन दस इस युग का अन्य प्रसिद्ध सांगीतिक, ठीक है, संगीतज्ञ था। इसने इटली के अन्य संगीतों के सहयोग से पुनर्जागरण की नवीन शैली को जन्म, ठीक है, पुनर् पुनर्जागरण की नवीन शैली को जन्म दिया। सोलहवीं सदी में स्वरताल आदि के विषयों में नए ढंग से विचार किया गया और उसे लोकप्रिय बनाने, ठीक है, लोकप्रिय बनाने की चेष्टा की। संगीत में लौकिक संगीत का प्रभाव पड़ा सोलहवीं सदी में लौकिक मनोरंजन के रूप में, ठीक है। उग्ध संगीत बहुत लोकप्रिय की हो गया, ठीक है। मध्यकाल की भद्दी और तीखी ध्वनि की रीबिक, ठीक है, रीबिक नामक वाग वाद्य का स्थान वायलिन ने ले लिया। नवीन वाद्य यंत्रों में हप्सीकार्ड, ठीक है, हप्सीकार्ड अन्य प्रमुख वाद्य, ठीक है, यंत्र था या पियानो का पूर्व रूप था। इसके बारे में आप लोग पढ़ेंगे तो संगीत के बारे में ए टू जेड जानकारी इस क्वेश्चन से आपको हो जाएगी कि पहले संगीत गिरजाघरों में अनिवार्य नहीं था, यानी कि वहाँ पर ये वर्जित था कि संगीत वंगीत कुछ नहीं है। धीरे धीरे इसका विकास हुआ, उन्नति हुई, ठीक है। उसके बाद कई सारी इसकी जो आप कह सकते हैं कि धीरे धीरे इसका स्टेप बढ़ा। उसके बाद संगीत का उद्गमन हुआ, आगमन हुआ। उसके बाद कई सारी आप कह सकते हैं जो गाने का सॉन्ग का जो एक होता नहीं कि एक सॉन्ग है फिर दूसरा सॉन्ग है, उसकी जो लिस्ट लिसनिंग होती है या प्ले प्ले लिस्ट होती है, तो एक एक करके धीरे धीरे बनाई गई। फिर उसमें संगीत में कौन कौन से यंत्र जो होते हैं, वायलिन होता है और उसमें जो गिटार होता है, ठीक है, और भी बहुत सारी जो उसके जो इक्विपमेंट होते हैं, यानी कि उपकरण जो होते हैं धीरे धीरे, जैसे मंजीरा हुआ और क्या बोलते हैं वायलिन और गिटार और भी बहुत सारे जो भी हैं, ठीक है, तबला, बहुत सारे संगीत के पूरे इक्विपमेंट। तो इसी तरह इसका विकास हुआ और इक्विपमेंट भी बढ़ते गए। तो इस तरह संग पुनर्जागरण का संगीत काल में प्रभाव पड़ा। तो इसकी क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने पूरे पाँच क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो कि पुनर्जागरण से संबंधित हैं। इनमें से एक दो क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में देखने को मिलेंगे, चाहे विस्तृत में आए, चाहे लघुत्तरीय में आए, चाहे अति लघुत्तरीय में आएंगे, ये कन्फर्म मैं कह सकता हूँ। अगर आप लोग कहेंगे तो और भी वीडियो में हम पुनर्जागरण से संबंधित क्वेश्चन और आंसर की बात करेंगे। बस इसके लिए आप लोगों को कमेंट करना होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।